दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। इसके साथ ही वीडियो के अंत में आपसे एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जिसमें से किसी एक को Bihari Media की ओर से एक लकी प्राइज जीतने का मौका मिलेगा। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे बड़ी खबर, अब बिहार में मरीजों को आसानी से मिलेगा रेमडेसिविर इंजेक्शन, सरकार ने लिया ये बड़ा फैसला। जी हाँ, कोरोना महामारी के बीच बिहार सरकार ने रेमडेसिविर इंजेक्शन के लिए नया निर्देश जारी किया है। अब मरीज और उनके परिजन रेमडेसिविर इंजेक्शन सिविल सर्जन और ड्रग्स कंट्रोलर के माध्यम से ले सकते हैं। सरकार ने इस संबंध में विस्तृत निर्देश जारी किया है। राज्य में रेमडेसिविर इंजेक्शन की अधिकतम कीमत अट्ठाईस सौ रुपये तय की गई है। बिहार में नहीं होगी ऑक्सीजन की कमी, स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कहा। राज्य के नौ मेडिकल कॉलेज अस्पतालों में पेट्रोलियम मंत्रालय लगाएगा स्थायी ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट। जी हाँ, कोरोना महामारी से निपटने के लिए केंद्र और राज्य सरकार लगातार कवायद कर रही है। इसी क्रम में पेट्रोलियम मंत्रालय ने राज्य के नौ मेडिकल कॉलेज अस्पतालों में ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट लगाने का निर्णय लिया है। इन मेडिकल कॉलेज अस्पतालों में ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट लगने से कोरोना मरीजों को पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन मिलेगी। साथ ही भविष्य में इन अस्पतालों में ऑक्सीजन की कोई कमी नहीं होगी। इसके अलावा स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार के लिए विभाग एमबीबीएस, नर्सिंग, जीएनएम के अंतिम वर्ष के छात्रों को भी मानदेय देकर उनकी सेवा लेगा, जिसका लाभ उन्हें स्थायी नौकरी के तौर पर मिलेगा। बिहार में किन्नरों ने खोला लॉकडाउन के खिलाफ मोर्चा, बिहार सरकार के विरोध में किया प्रदर्शन। जी हां, बिहार के गोपालगंज जिले में किन्नरों ने लॉकडाउन के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। जिले के अंबेडकर चौक पर किन्नरों ने सरकारी आदेश के विरोध में प्रदर्शन किया है। किन्नरों ने डीजे और गाना नहीं बजाने दिए जाने के विरोध में यह प्रदर्शन किया है। किन्नर समुदाय सरकार के नाच गाने पर प्रतिबंध के फैसले से नाराज है। बताया जा रहा है कि शादी की सीजन कम होने और लॉकडाउन लगने की वजह से किन्नर नाराज है। बिहार में अब नहीं होगी कोरोना वैक्सीन की कमी, हर दो दिन पर मिलेगी कोविड के टीके की खेप। जी हां, बिहार में स्वास्थ्य विभाग के अनुसार अगले दो दिन के अंदर बिहार को वैक्सीन के करीब और ढाई लाख डोज मिल जाएगी। इसके बाद प्रत्येक दो दिन पर वैक्सीन की खेप प्राप्त होती रहेगी। इस महीने वैक्सीन की 19 लाख डोज बिहार को मिलने की संभावना है। स्वास्थ्य विभाग से प्राप्त जानकारी के अनुसार 18 से अधिक उम्र के सभी पाँच करोड़ सैतालीस लाख लोगों का टीकाकरण राज्य में होना है। राज्य को पर्याप्त संख्या में वैक्सीन की डोज प्राप्त होती रहे, इसके लिए स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी लगातार सीरम इंस्टीट्यूट और भारत बायोटेक की टीम के साथ संपर्क में है। फिलहाल बिरानबे हजार स्लॉट साइट पर बुक है, जिन्हें पहले टीका दिया जाएगा।
पटना में कैट दे रहा है फ्री ऑक्सीजन सिलेंडर, इस नंबर पर करें कांटेक्ट, जरूरतमंदों के लिए खाने की भी व्यवस्था। जी हाँ, बिहार में ऑक्सीजन की किल्लत से जूझ रहे मरीजों के लिए राहत भरी खबर है। Confederation of All India Trades के पास सोमवार से 25 ऑक्सीजन सिलेंडर उपलब्ध हो गया है। कोरोना पीड़ितों के लिए यह ऑक्सीजन सिलेंडर फ्री है, बिना किसी भुगतान के जरूरतमंद यह सिलेंडर ले जा सकते हैं। Seven zero double three five eight six five eight one mobile number पर संपर्क करके ऑक्सीजन सिलेंडर की मांग की जा सकती है। इसके अलावा वैसे लोग जो कोरोना से पीड़ित है और उन्हें भोजन नहीं मिल पा रहा है, वे केट के भोजन वितरण केंद्र से भोजन ले जा सकते हैं। अगर भोजन ले जाने में भी परेशानी है तो उनके घर तक भोजन पहुंचाने की व्यवस्था की गई है। दूसरी तरफ पटना में तख्त श्री हरि मंदिर साहिब की ओर से फ्री ऑक्सीजन कैंप शुरू, मुफ्त में भरे जा रहे खाली सिलेंडर, लंगर में खाने की भी व्यवस्था। जी हां, बिहार में कोरोना महामारी की भयावह स्थिति होती जा रही है। इसके साथ ही ऑक्सीजन और बेड की किल्लत से हाहाकार मचा हुआ है। खाली पड़े सिलेंडर भरने के लिए लोगों को भाग दौड़ करनी पड़ रही है। ऐसे हालात में पटना वासियों को ऑक्सीजन की कमी ना हो, इसके लिए पटना साहिब तख्त श्री हरिमंदिर साहिब गुरुद्वारा की ओर से बड़ा प्रयास आ रहा है। पटना साहिब तख्त श्री हरिमंदिर साहिब गुरुद्वारा के लोगों ने निःशुल्क ऑक्सीजन कैंप की शुरुआत पटना सिटी के कंगन घाट पर की है। यहां खाली सिलेंडर ले जाकर ऑक्सीजन भरा सकते हैं। तख्त साहिब प्रबंधन कमेटी की महासचिव सरदार महेंद्र पाल सिंह ढिल्लन ने बताया कि शहर में बढ़ते महामारी और ऑक्सीजन की कालाबाजारी को रोकने के लिए यह फैसला लिया गया है। इसके साथ ही उन्होंने बताया कि सुबह आठ बजे से लेकर रात आठ बजे तक कंगन घाट पर मुफ्त ऑक्सीजन देने का प्रबंध किया गया है। साथ ही जरूरतमंद के लिए लंगर का भी प्रबंध है। वैक्सीन की बर्बादी में बिहार छठवें नंबर पर, मेघालय तमिलनाडु को पीछे छोड़ा। जी हाँ, बिहार में बड़े पैमाने पर वैक्सीन की बर्बादी हो रही है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय वैक्सीन वेस्ट करने वाले 10 राज्यों की एक लिस्ट बनाई है, जिसमें बिहार छठवें स्थान पर है। मेघालय, तमिलनाडु, दमन और मणिपुर से भी अधिक वैक्सीन की बर्बादी बिहार में हुई है। बता दें कि वैक्सीनेशन के शुरुआती दौर में सबसे ज़्यादा वैक्सीन की बर्बादी हुई थी। डोज का कॉम्बिनेशन और लाभार्थियों की संख्या में मैच नहीं करने के कारण समस्या आई थी। आपको बता दें कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की रिपोर्ट में वैक्सीन की बर्बादी करने वाले देश के 10 राज्यों को क्रमवार रखा गया है, जो जिस हिसाब से वैक्सीन की बर्बादी किए हैं। बड़ी खबर, बिहार में पिछले 24 घंटे में कोरोना के दस हजार एक सौ चौहत्तर केस, पटना में सर्वाधिक 1745 लोग संक्रमित। जी हाँ, राज्य में पिछले चार दिनों से कोरोना वायरस संक्रमण के मामले में कमी आ रही है। बिहार में पिछले 24 घंटे में दस हजार एक नए मामले सामने आए हैं। एक बार फिर राजधानी पटना कोरोना वायरस संक्रमण के मामले में पहले नंबर पर रहा है। आपको बता दें कि राजधानी पटना में पिछले 24 घंटे में कोरोना वायरस संक्रमण के 1745 नए मामले सामने आए हैं। कोरोना वायरस संक्रमण से राजधानी पटना समेत सात ज़िले सर्वाधिक प्रभावित है। इनमें कटिहार, जिसमें 706 मामले सामने आए हैं, गोपालगंज में 541, पूर्वी चंपारण में 478, समस्तीपुर में चार बेगूसराय में 435 और वैशाली में 417 नए मामले सामने आए हैं। बड़ी खबर, कोरोना के दूसरी लहर में महिलाओं में संक्रमण का खतरा बढ़ा। देश में सबसे ज़्यादा बिहार की महिलाएँ संक्रमित, जबकि झारखंड में सबसे कम। जी हाँ, कोरोना की दूसरी लहर में महिलाओं में इन्फेक्शन का खतरा बढ़ गया है। पिछले साल की अपेक्षा इस वर्ष महिलाओं में संक्रमण का खतरा ज़्यादा है। देश में एक मई तक महिलाओं में कोरोना का संक्रमण लगभग 36 प्रतिशत है, जबकि पुरुषों में यह चौसठ दशमलव छः प्रतिशत है। राष्ट्रीय स्तर पर सरकार ने संक्रमण का जो लिंग आधारित डाटा जारी किया है, उसके अनुसार सबसे महिलाओं में सबसे अधिक संक्रमण बिहार में है, जहां बयालीस प्रतिशत महिलाएँ कोरोना वायरस की शिकार है, जबकि महाराष्ट्र में यह आंकड़ा अड़तीस प्रतिशत है। कर्नाटक में छत्तीस प्रतिशत और तमिलनाडु में बत्तीस प्रतिशत है। झारखंड वह राज्य है जहां महिलाओं में संक्रमण सबसे कम यानी कि पच्चीस प्रतिशत है। बिहार में मौसम का बदला मिजाज, तेज आंधी और बारिश की संभावना, येलो अलर्ट जारी। जी हाँ, बिहार में मौसम का मिजाज बदला है, तेज आंधी और बारिश के आसार काफी बढ़ गए हैं। प्रदेश के ज्यादातर जिलों में तेज आंधी के साथ बारिश और वज्रपात की आशंका मौसम विभाग ने भी जाहिर की है। पटना मौसम विज्ञान केंद्र का कहना है कि वर्तमान में पूर्वी उत्तर प्रदेश से लेकर असम तक एक ट्रप लाइन गुजर रही है, जिससे प्रदेश के विभिन्न क्षेत्रों में बारिश हो रही है। साथ ही आपको बता दें कि राज्य में 13 मई तक येलो अलर्ट जारी कर दिया गया है। उत्तर प्रदेश में बने चक्रवात के कारण राज्य में बारिश के आसार काफी बढ़ गए हैं। बिहार के ज्यादातर जिलों में तेज आंधी के साथ बारिश और वज्रपात की आशंका मौसम विभाग ने जाहिर की है। अंतिम वर्ष को छोड़ विश्वविद्यालय के सभी छात्र बिना परीक्षा के होंगे प्रमोट, जाने यूजीसी की नई गाइडलाइन। कोरोना संक्रमण से मचे हाहाकार के बीच विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी कि यूजीसी ने फिलहाल परीक्षाओं से जुड़े फैसला विश्वविद्यालय पर छोड़ दिया है। वे स्थानीय परिस्थितियों को देखते हुए परीक्षाएँ कराने या फिर छात्रों को सीधे प्रमोट करने का फैसला ले सकेंगे। हालाँकि अब तक जो स्थिति है उससे ज़्यादातर विश्वविद्यालयों ने अंतिम वर्ष को छोड़कर बाकी सभी छात्रों को बगैर परीक्षा के ही अगली कक्षाओं में प्रमोट करने की तैयारी शुरू कर दी है। इसके लिए विश्वविद्यालय ने यूजीसी की ओर से पिछले साल परीक्षाओं को लेकर तय की गई गाइडलाइन को आधार बनाया है। इसके साथ ही अंतिम वर्ष की परीक्षाएँ जुलाई अगस्त में कराने की योजना पर भी काम किया जा रहा है। हालाँकि अंतिम वर्ष की परीक्षाओं को लेकर कोई भी फैसला जून के पहले हफ्ते में कोरोना संक्रमण की स्थिति की समीक्षा के बाद लिया जाएगा।
बड़ी खबर, इग्नू की 15 जून से होने वाली परीक्षा स्थगित। क्षेत्रीय केंद्र के वेबसाइट पर परीक्षा प्रारंभ होने के 21 दिन पहले अपलोड होगी तारीख। जी हाँ, इग्नू की सत्रांत परीक्षा जून 2021 को कोरोना संक्रमण की भयावह के मद्देनजर स्थगित कर दी गई है। देश के विभिन्न भागों में लगे लॉकडाउन के मद्देनजर इग्नू के एसईडी कुल सचिव डॉक्टर वीबी नेगी के हस्ताक्षर से जारी अधिसूचना के अनुसार जून 2021 की सत्रांत परीक्षा के लिए जारी टेंटेटिव डेट शीट के आलोक में 15 जून से आरंभ होने वाले को स्थगित कर दिया गया है। साथ ही उन्होंने जानकारी देते हुए बताया कि सत्रांत परीक्षा जून 2021 के नई व अगली तिथि की घोषणा इग्नू मुख्यालय और क्षेत्रीय केंद्र के वेबसाइट पर परीक्षा आरंभ होने के 21 दिन पूर्ण कर दी जाएगी। लॉकडाउन में वाहनों के कागजात लैप्स होने वालों के लिए बड़ी खबर है, 30 जून तक नहीं लगेगी पेनल्टी। जी हां, लॉकडाउन की घोषणा होने और डीटीओ कार्यालय के पूरी तरह बंद होने से उन लोगों की बेचैनी बढ़ गई है जिनके वाहनों के कागजात अगले एक दो सप्ताह में लैप्स होने वाले हैं। उनको बाद में रिन्यूअल कराने के दौरान पेनल्टी लगाने का भय सता रहा है, लेकिन ऐसे लोगों को परेशान होने की जरूरत नहीं है। लॉकडाउन के बाद डीटीओ कार्यालय खोलने पर वे अपने वाहनों के कागजात अपडेट करवा सकते हैं। 30 जून तक ऐसा करवाने पर उन्हें कोई पेनाल्टी नहीं देनी होगी। इसके साथ ही बड़ी संख्या में ऐसे लोग भी हैं जिन्होंने लर्निंग लाइसेंस बनवाने के बाद परमानेंट लाइसेंस के लिए ड्राइविंग टेस्ट देने का मन बनाया था और उसके लिए शुल्क के साथ वे आवेदन भी जमा कर चुके हैं। उन्हें ड्राइविंग टेस्ट का टाइम स्लॉट भी आवंटित हो चुका था, लेकिन इसी बीच लॉकडाउन की बंदी के कारण सब स्थगित हो गया है। ऐसे लोगों को भी परेशान होने की जरूरत नहीं है और उन्हें लॉकडाउन खत्म होने के बाद टेस्ट देने के लिए नया टाइम स्लॉट कर दिया जाएगा। बड़ी खबर, बक्सर में गंगा किनारे बहकर आई 40 लाशें, कोरोना से मौत की आशंका से सहमे लोग। जी हां, यूपी के हमीरपुर, कानपुर के बाद अब गाजीपुर जिले से लेकर बिहार में बक्सर तक गंगा नदी में दर्जनों लाशें देखने से हड़कंप मच गया है। कोरोना से मौत के बाद इन्हें गंगा में बहाने की आशंका से लोग सहमे हुए हैं। बिहार के अधिकारी यूपी से लाशों के बहकर आने की बात कर रहे हैं। बक्सर के डीएम ने कहा कि इन शवों का पोस्टमार्टम कराया जाएगा। यूपी के गाजीपुर के बारह गांव से लेकर बक्सर जिले के चौसा शमशान घाट तक सोमवार को गंगा व कर्मनाशा नदी में करीब 35 से 40 लाशें बहती देखी गई है। और अंत की बड़ी खबर, बिहार में एक हफ्ते में ठीक हुए चौरानबे हजार छह सौ इकतीस कोरोना मरीज, लगातार आठवें दिन नीचे गिरा पॉजिटिविटी रेट, लेकिन टेस्टिंग हुई कम। जी हाँ, बिहार में कोरोना के रोकथाम को लेकर तमाम उपाय कारगर साबित हो रहे हैं। साथ ही लॉकडाउन का भी काफी असर देखने को मिल रहा है। राज्य सरकार की ओर से जारी ताजा आंकड़ों के मुताबिक बिहार में एक सप्ताह में लगभग चौरानबे हजार छह सौ से अधिक कोरोना मरीज स्वस्थ हुए हैं, जिसके कारण प्रदेश में रिकवरी रेट बढ़कर इक्यासी दशमलव संतानवे प्रतिशत हो गया है। खुशी की एक बात और है कि लगातार आठवें दिन भी प्रदेश में पॉजिटिविटी रेट नीचे गिरा है। हालांकि चिंता की बात है कि पिछले दिन टेस्ट की संख्या में थोड़ी कमी देखी गई है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि भारत में चाय का सबसे बड़ा उत्पादन कहां पर होता है? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।